सर मेरा क्वेश्चन ये है कि अपना पैसा मैं कहाँ Invest करूँ?
पैसा कहाँ Invest करें? रोहित का क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है और मैं आपको कुछ ऐसी हिडन चीज बताने जा रहा हूँ जो आपको कोई नहीं समझाएगा। वैसे इन्वेस्टमेंट के आठ दस ऑप्शंस होते हैं, पर जो मैं ऑप्शन बताऊंगा वो कोई नहीं बताएगा। किससे पूछते हैं हम लोग? हम लोग पूछते हैं इन्वेस्टमेंट के बारे में फाइनेंशियल कंसल्टेंट से, वो सही सलाह नहीं देगा।
जी। नहीं देगा सर।
हम पूछते हैं प्रॉपर्टी डीलर से, नहीं बताएगा। क्यों? क्योंकि उनका कहीं ना कहीं कुछ इंटरेस्ट इन्वॉल्व होता है, उनका कुछ फायदा होता है।
जी जी। फ़ायदा होगा।
आप जिससे पूछोगे वो अपने हिसाब से आपको बोलेगा, क्योंकि उनको कुछ कमीशन कमाना है, उनको कुछ फायदा उठाना है।
जी।
मैं जो आपको ऑप्शन बताने जा रहा हूँ, ये ऑप्शन आपकी लाइफ बदल सकता है।
जी।
बहुत फायदे की बात बताने जा रहा हूँ, आपके फैमिली वाले भी नहीं बता पाएंगे आपको ये जो ऑप्शन मैं आपको समझाने जा रहा हूँ।
नहीं बताएंगे सर।
आपने दो कीवर्ड यूज किए रोहित, एक है पैसा, एक है इन्वेस्टमेंट।
जी Invest.
ये जो पैसा Invest है, ये ट्रेनिंग दी गई है आपको, कहीं बुक से पढ़ लिया आपने, कहीं मैगजीन से पढ़ लिया, कहीं सुन लिया, ये क्वेश्चन ही गलत है।
हाँ जी। जी अच्छा सर।
क्वेश्चन ही गलत है कि पैसा कहाँ Invest करें।
Invest.
समझना मेरी बात को।
जी।
कई लोगों के दिमाग में आता है पैसा कार पे Invest करें क्या, बिल्कुल गलत ऑप्शन है। कोई कहता है प्रॉपर्टी पे Invest करना है, मैं कहता हूं गलत ऑप्शन है। कोई कहता है share market पे Invest करना है, मैं कहता हूं गलत है।
जी।
तो आपके दिमाग में आ रहा होगा सही क्या है, सही क्या है।
सही क्या है फिर? हाँ जी।
समझना मेरी बात को। दो चीजें हैं आपकी लाइफ में, एक है आपकी इनकमिंग, आप कमाई करते हो, कमाई या तो आप जॉब से करते हो या बिजनेस से करते हो, सेल्फ एम्प्लॉयड से, एक तो है कमाई करी, एक है आपका एक्सपेंस, इनकमिंग आउटगोइंग।
जी सर। जी। जी जी। हाँ जी। और एक्सपेंस आउटगोइंग।
इनकमिंग में आपका कंट्रोल है क्या?
नहीं सर वो तो कंट्रोल नहीं है।
आपका कोई कंट्रोल नहीं है।
नहीं।
आप इन्फ्लुएंस कर सकते हो।
जी।
भाई जॉब में सैलरी बढ़वानी है तो आप मेहनत करोगे और कोई बॉस खुश होगा, कोई कंपनी खुश होगी तो शायद साल में बढ़ जाएगा।
हम्म हम्म। जी।
आपके हाथ में नहीं है।
नहीं।
आप बिजनेस कर रहे हो, कस्टमर बढ़ाने हैं, इन्फ्लुएंस कर सकते हो, आपके हाथ में कंट्रोल नहीं है।
हाँ जी। कंट्रोल नहीं है हमारे।
इनकमिंग तो आपके हाथ में नहीं है, इन्फ्लुएंस कर सकते हो।
नहीं।
मेरी ज़्यादातर वीडियो में मैं इनकमिंग के बारे में नहीं, आउटगोइंग के बारे में बात करता हूं। अब पैसा जाएगा वो किसके हाथ में?
हम्म। वो।
वो आपके हाथ में। मेरी बात समझ में आ रही है?
जी सर।
जैसे कई लोग शादियों पे पैसा उड़ा देते हैं, Invest कर देते हैं अपने मेंटली मन में सोचा जाए तो।
हाँ जी। हाँ हाँ जी हाँ जी।
एक आदमी जिसकी यहाँ लड़की पैदा हुई है और अब वो क्या अगले पंद्रह बीस साल की लड़की की शादी करनी है एक दिन, और पंद्रह बीस साल की इन्वेस्टमेंट करके कोई दस बीस पचास लाख जोड़ता है और एक दिन में धुआं उड़ा देता है।
जी जी। वो सारे में लगाया था।
तो मैं लोगों के दिमाग में डालता हूँ भाई शादी में पैसा मत लगाना। अगर किसी को मेरी बात समझ में आ गई, सिंप्लीफाइड शादी करी उसने, तो पचास लाख की जगह हो सकता है एक लाख में काम हो गया, तो उसका पैसा बच गया, जाने से बच गया।
हम्म। हाँ जी। बच गया सर। हाँ जी।
मेरी बात समझ में आ रही है? तो कितना बड़ा कंट्रीब्यूशन हो गया सामने वाली की लाइफ में, अगर मेरी ये बात समझ में आ गई।
हम्म। हाँ जी।
हो गया पचास साठ लाख का फायदा। समझना भी, शादी पे Invest नहीं करना, शादी खर्चा शोशाबाजी है, ड्रामा है, समझ में आ गया।
हाँ जी, आराम से हो गया।
दूसरा, मैं कार के अगेंस्ट बोलता हूँ, लोग जोश में आके शोशाबाजी के लिए कारों पे पैसा लगा देते हैं।
हाँ जी।
नई गाड़ी लेनी है बीस पचास लाख की, अरे मेरी बात अगर समझ में आ गई आपको तो वो पचास लाख तीस लाख लगाने की जगह आप सेकंड हैंड दो तीन पाँच लाख में ले आओगे, शोशाबाजी में ना पड़ के, तो पैसा आपका बचा दिया मैंने।
जी। हाँ जी।
मेरी बात समझ में आ रही है?
हाँ।
आउट गोइंग किसके हाथ में है? आपके। तो मैं अपनी ट्रेनिंग में कोशिश करता हूं कि आपको आउट गोइंग के लिए इन्फ्लुएंस करूं।
हमारे हाथ में। जी।
शादी पैसा बचा सकते हो, कार पैसा बचा लिया।
हम्म। बचा देगा वैसे। बचा देगा।
मैं कहता हूं घर जब खरीदने जाते हैं तो लोग बीस बीस साल के loan ले लेते हैं, तो घर पे Invest करना बड़ा रिस्की है। रिस्की एक बीस साल के लिए बन गया, loan ले लिया उसने, उसकी लाइफ जो है स्लेवरी की हो गई है।
हो गया ताकि बन गया। बन गया पूरा। उसको उतना पैसा देना ही देना है।
अब उसको देना ही देना है। अब कोरोना आ गया, दो साल से लोगों की धुआं उड़ा हुआ है दिमाग का, है ना।
जी सर।
कोई जॉब गई, कोई बिजनेस गया, तो लेकिन उसको loan देना है। उसको एक ही स्ट्रेस है, कोरोना से ज्यादा स्ट्रेस लोगों को लोन्स की है।
हाँ जी।
तो घर पे पैसा नहीं लगाना है।
जी जी।
समझ में आ रहा है मेरी बात?
हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
तो आप, मैं क्या चीज पे नहीं लगाना है मैं समझा रहा हूं।
हाँ जी।
मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि बिल्कुल नहीं लगाना, मैं बोल रहा हूं प्रायोरिटी बी है। पहले आपको प्रायोरिटी ए में कहीं Invest करना है, वो कहाँ Invest करना है बता रहा हूं। जैसे मैं share market में Invest करने के लिए मना करता हूँ, आप कहोगे तो करे क्या भाई पैसे का, क्योंकि share market में आपका डायरेक्ट कंट्रोल नहीं है।
हाँ जी।
मार्केट ऊपर जा रही तो बढ़ रहा है, मार्केट नीचे आ रही तो घट रहा है।
कंट्रोल घट रहा है।
समझना, पैसा Invest नहीं करना है, पैसे को पैसे के फॉर्मेट में रख लो। नहीं कह रहा हूं,
कैसे रखेंगे सर?
अबे पड़ा रहने दे बैंक में यार, घर में पड़ा रहने दे कैश के फॉर्मेट में। समझ मेरी बात को।
ठीक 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 सर।
तुझे मान लो मंथली कुछ एक्सपेंस होता है आपका, भाई फूड पे लगाते हो, कपड़ों पे लगाते हो, कहीं मूवी देखने जा रहे हो, कहीं घूमने, किस चीज को खर्चते हो?
हाँ जी। पैसे को।
पैसे को पैसे से खर्चते हैं।
हाँ जी।
तो पैसे से आपकी जो रूटीन की लाइफ है वो चलती है। जब उस पैसे को आप कहीं लगा के फंसा देते हो तो आपके हाथ से कंट्रोल लूज हो जाता है।
कंट्रोल हो गया।
मेरी बात समझ में आ रही है?
जी जी जी।
तो आज की डेट में कोरोना चल रहा है तो लोगों के पास सेविंग्स ही नहीं थी।
जी।
किसी ने मेरी पहले वीडियो देखी हुई थी तो साल डेढ़ साल का पैसा जोड़ा हुआ था तो उसका टाइम निकल गया।
हाँ जी।
नहीं तो लोग कोई loan की किस्त के लिए लो रहा है, कोई कार की किस्त के लिए रो रहा है, किसको। अब प्रॉब्लम क्या आ रही है कि स्कूल के बच्चों की फीस नहीं दी जा रही, खाने के पैसे नहीं है।
खाने।
अरे समझ में आ रहा है?
हाँ जी हाँ जी।
पैसे को अगर आपने पैसे के फॉर्मेट में रखा हुआ है, कैश में, लिक्विड में, तो आप राजा हो, राजा।
रखा हुआ है तब तो यूज़ कर लें।
ज़्यादातर ट्रेनिंग ये है कि भैया जो तुम्हारे हाथ में आए ना निकाल दो उसको।
जी।
कोई बड़ी बड़ी गाड़ियों में, बड़े बड़े घरों में, पर मैं बोल रहा हूँ कैश अगर आपके पास पड़ा है तो you are a king, power आपके पास है।
हाँ जी।
आ गया तो पहला आपका टारगेट होना चाहिए फाइनेंशियल सिक्योरिटी। आपका खर्चा पचास हजार रुपये है, मल्टीप्लाई छः महीने
हम्म। सिक्स मंथ चल जाए।
तो तीन लाख रुपए आपके पास पड़ा है, तो पहले तो वो अचीव करो ना टारगेट, कहीं नहीं Invest करना, पहले ये टारगेट अचीव करना है।
हाँ जी।
तो छह महीने का अगर आपने जोड़ लिया पैसा तो कॉन्फिडेंस कैसा होगा यहाँ पे?
अच्छा हो जाएगा सर, क्योंकि बैकअप है हमारे पास,
सॉलिड कॉन्फिडेंस होगा, कुछ प्रॉब्लम बैकअप है आपके पास, कॉन्फिडेंस आई है, इनसिक्योरिटी गई, बच्चों की स्कूल की फीस, खाना पीना, राशन सब है आपके पास।
कॉन्फिडेंस। जी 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 जी।
सबसे पहला काम फाइनेंशियल सिक्योरिटी। एक रिक्शे वाला अचीव कर सकता है? कर सकता है।
हम्म, कर सकता है, लेकिन वो कुछ खर्चा नहीं करता,
कर, पर क्या है कि प्रॉब्लम क्या है, हाथ में छेद है लोगों के, आता है उड़ा देते हैं।
उड़ा देता
तो हर बड़े बड़े बिजनेसमैन के पास भी ये हालत है कि नहीं है छः महीने का फंड।
नहीं।
मान लो बिजनेस कर रहे हो और आपके छः महीने का जो आपका एक्सपेंस है, आउटगोइंग है, पड़ा है तो कॉन्फिडेंस है ना।
हम्म। जी जी। हाँ जी।
तो चाहे पर्सनल लाइफ है चाहे बिजनेस लाइफ है, छः महीने का फंड पड़ा हुआ है, कॉन्फिडेंस आ गया।
जी जी।
फाइनेंशियल सिक्योरिटी लेवल टू है financial stability. तीन साल का पैसा पड़ा है तुम्हारे पास
जी।
तो तुम राजा हो। अरे घर है तो कहीं किराए पे रह रहे हो, पर तुम्हारा कॉन्फिडेंस तो है, बैकअप है भाई।
राजो सर बैंक जी, कि बैकअप है हमारे पास।
कार है तो कहीं ओला उबर ले लिया। आपको मेरी बात समझ में आ गई?
हाँ जी सर।
फाइनेंशियल सिक्योरिटी पहला टारगेट, दूसरा financial stability, तीसरा होता है फाइनेंशियल फ्रीडम।
हाँ जी।
जैसे मैं फाइनेंशियल फ्रीडम में आ गया हूँ, मेरे पास आज की डेट में इतना लिक्विड पड़ा हुआ है, इतना पैसा पड़ा हुआ है ऑलरेडी कि मैं अपनी लाइफ पूरा एंजॉय कर रहा हूँ।
जी।
मेरे पास मान लो बैंक में पड़ा हुआ है, चलो फॉर एग्जाम्पल लिक्विड कैश पड़ा हुआ है मेरे पास।
हाँ जी।
अब मेरा जब मन करता है गोवा जाके रहना दस दिन, तो मैं गोवा निकाल रहा हूँ, जैसे अब कोरोना चल रहा है।
जी। हाँ जी।
मेरा मन करता है किसी मसूरी के हिल स्टेशन पे जाके रहने का, तो मैं वहाँ बिताता हूँ। तो मेरे पास टाइम की फ्रीडम है क्योंकि मेरे पास काफ़ी पैसा है, मेरे पास एनर्जी फ्रीडम है, मेरे पास लोकेशन फ्रीडम है, मैं कहीं भी जाके रहता हूँ।
हाँ जी।
तो तीसरा लेवल कम लोग अचीव कर पाते हैं, पर मैं आपको बता रहा हूँ जिस लेवल पे मैं बैठा हूँ तो मुझे कोई टेंशन नहीं है, कहीं भी रहकर अपनी लाइफ को जी रहा हूँ, मैं मस्ती कर रहा हूँ, इंजॉय कर रहा हूँ, घूम रहा हूँ, मुझे कुछ भी खर्च सोचने की जरूरत नहीं पड़ती। कोरोना में पैसे को लेकर तो कभी दिमाग में नहीं आया मेरे, क्योंकि मैं ऑलरेडी कमा चुका हूँ। तो आपका गोल होना चाहिए तीसरा फाइनेंशियल फ्रीडम तक जाने का।
हाँ जी। जी जी।
समझ में आ रहा है? ये वीडियो वैसे मैंने आपके लिए बनाई है, आपके आसपास के लोग भी बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं, धक्के खा रहे हैं पैसों को लेके। अगर आप ये वीडियो उनके साथ शेयर करेंगे तो उन्हें भी फ़ायदा मिलेगा, कुछ राहत मिलेगी। और अगर ये वीडियो समझ में आ रही है, ऐसी और वीडियोस देख रही है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you very much. Success and happiness के लेटेस्ट वीडियोस को वॉच करने के लिए Zorba The Zen चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर।